नवस्ते दोस्तों, मोटर बीम हिंदी में आप सब का फिर से स्वागत है आज मेने पास जो एसी वी है, वो है फोक्स वागन की नई टाइगुन जो बेस्ट है MQB AOIN प्लाटफॉर्म पे जो शेर किया जाता है श्कॉडा कुशा के साथ अब ये गाड़ी इंडिया में August September की बीच में करीबन लॉंच होगी और ये कबबीट करेगी Hyundai Carreta, Kia Celtos और of course Koda कुशा के साथ अब जातक मेकैनिकल्स की बात होती है तो ये गाड़ी में आपको दो पेट्रोल एंजिन्स मिल जाएंगे 1 लिटर TSI और 1.5 लिटर Evo TSI PSG EFA 6-speed manual और बड़ा अले एंजिन्स प्रेइस करता है 1500 PS की पावर और 2500 Nm का टॉर्क अब जाता कि ये गाड़ी के कैबिन की बात होती है तो इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते है सबसे पहले इसमें आपको एक electric sunroof मिलता है इसमें आपको front ventilated seats मिल जाती है wireless charging का feature मिल जाता है automatic climate control, electrically adjustable and folding mirrors, keels go with push button start, LED headlamps ये सभी features आपको ये गाड़ी में मिल जाते हैं इसकी touchscreen भी काफी crisp इसका resolution अच्छा है इसमें आपको सभी connectivity options भी मिल जाते है अब जाता cabin के quality की बात होती है तो cabin की quality ये price range ये segment के साब से काफी ठीक तक है लेकिन cabin इतना जादा spacious भी नहीं है अब ये गाड़ी की width थोड़ी narrow है Hyundai Creta और की Asceltos के comparison में तो पीछे 3 लोग को बिटा हम थोड़ा tight हो जाता है लेकिन 2 लोग एकदब आसानी से comfortablyly बैठ सकते हैं क्योंकि गाड़ी की seats का जो shape है वो काफी comfortable supportive भी है अब गाड़ी में headroom है वो इतनी जादा spacious नहीं आपको headroom में थोड़ी दिक्कत आ सकती है अगर आप जादा tall हो अब यह मेरी height करीबन 6 foot है और मैं पीछे जब बैटा था तो मेरा head almost touch कर रहा था roof को अब जा तक size की बात होती है तो यह गाड़ी Škoda कुशाक से काफी मिलती जुती है dimensions में इसका wheelbase है 2651 mm जो exactly same है Škoda कुशाक जैसा इसके underpinnings भी काफी similar है Škoda कुशाक से और बहुत सारे components भी share किये गए है अब यह गाड़ी इंडिया में launch होगी कुछे महीनों बाद और इसके expected price है करीबन 11 से 17 लाख रुपए एक शोरूम थोड़ी उपर है नीचे हो सकती है तो शुक्रिया दोस्ते ये वीडियो को देखने के लिए हम लोग ये गाड़ी को जब चलाएंगे तब एक detailed review आएगा लेकिन आप तब तक मुझे comments में जरूर बताए कि आपको Volkswagen Tigon कैसी लगी